तो ये क्वेश्चन मेरे से बहुत लोग पूछते हैं कि भैया मैं अपनी ट्रैवलिंग का खर्चा कहाँ से निकालता हूँ, मेरा क्या जॉब करता हूँ मैं मैं बिज़नेस है, पापा का बिज़नेस है, या फिर मेरे जो यूट्यूब पे तीनों चैनल हैं उनकी टोटल इनकम कितनी आती है एक महीने की। तो मैंने सोचा चलो मैं अपने Mobile में यूट्यूब स्टूडियो खोल के आपको इनकम ही दिखाता हूँ और अपने बिज़नेस जॉब के बारे में ही बता ही देता हूँ इस वीडियो में। यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल 2020। मैं हूं अभी अपने होम टाउन गुड़गांव में। जैसे कि आप सबको पता ही है लॉकडाउन चल रहा है, तो भैया हम भी फंसे हुए हैं, क्या करें, ट्रैवलिंग वगैरह तो कहीं हो नहीं सकती। तो मैंने Instagram पे एक पोस्ट किया कि चलो भैया अपनी वीडियो बना के भेजो मुझे क्वेश्चन पूछते हुए, तो क्यू एन ए ही कर लेते क्योंकि कभी कोई कंटेंट होता नहीं है तो क्यू एन ए ही बचता है अपने पास। और मैंने आज तक वैसे भी क्यू एन ए कभी बनाया नहीं था, तो मैंने कहा चलो एक बार तो बना ही लिया जाए। सबसे पहले तो कुछ बेसिक क्वेश्चन के आंसर दे दूँ जो बहुत लोगों ने पूछे थे, ताकि मेरे को बार बार बताना ना पड़े। मेरा नाम anmol jaiswal है, एज है 22, मैं करंटली गुड़गांव हरियाणा में रह रहा हूँ। पैदा भी यहीं हुआ था, बचपन से यहीं रह रहा हूँ। इसके अलावा मेरी शादी नहीं हुई है। काफ़ी लोगों को पता नहीं क्यों लगता है कि मैं शादीशुदा हूँ और अपनी वाइफ को घर पर छोड़ के अकेले घूमने जाता हूँ। ऐसा कुछ नहीं है भाई, अभी बाईस की उम्र है, कहाँ शादी करवा रहे हो मेरी। तो अभी तो फिलहाल शाम हो गई है, सूरज ढलने वाला है, लेकिन मैंने ये वीडियो शुरू करी थी सुबह सुबह। एक्चुअली मैं स्टार्टिंग का इंट्रो देना भूल गया था, तो मैंने सोचा चलो ड्रोन शॉट शाम को ही लिए जाएंगे और शाम को इंट्रो दे दूंगा। तो अभी आप सुबह चले जाओ जब मैंने कुछ क्वेश्चन के आंसर दिया आपके। लास्ट नौ दिन से मुझे डायरिया हो रहा था। इस लॉकडाउन के दौरान बीमार पड़ना भाई साहब अलग ही लेवल का स्ट्रेस हो जाता है। तो डॉक्टर ने तो डायरिया में कहा था कि भैया रोज़ नारियल पानी पियो। हालांकि अब ठीक हो चुका डायरिया, लेकिन स्टिल पीना पड़ेगा कुछ दिन ताकि अच्छे से ठीक हो जाऊं पूरी तरह। और हाँ, काफ़ी लोग मेरे से ये पूछना चाहते होंगे कि अभी मैं हूँ कहाँ पे। देखो भाई, मैंने अपने घर के पास में ही एक रूम रेंट पे ले रखा है, जहाँ पे मैंने ये पूरा स्टूडियो बनाया हुआ है। क्योंकि आपको पता ही है मेरे और भी चैनल्स है, तो उसके लिए मेरे को गेम प्ले वीडियो बनानी पड़ती है या फिर और भी वीडियोज़ बनाता हूँ मैं। तो प्रॉपर मैंने एक सेटअप बना रखा है रूम रेंट पर लेके। अब ये रूम मेरे घर से ज़्यादा दूर तो नहीं है, बट यार मैं घर नहीं जा पा रहा हूँ क्योंकि लॉकडाउन है, आपको पता ही है, बाहर ना ही निकलो उतना ही बढ़िया है। मतलब मैं लास्ट तीस दिनों में शायद से दो या तीन बार घर गया हूँ, जबकि मेरे को डायरिया हो रहा था। डायरिया जब था मैं एक बार उस वक्त गया घर ताकि थोड़े दिन घर पे रेस्ट मारूँ पाँच छः दिन, और फिर उसके बाद एक दो दिन और गया था कुछ सामान उठाने के लिए, वो भी बहुत अर्जेंट था जब भी मैं गया। तो आप लोग भी ना ही निकलो बेटर है। मैं भी देखो फंसा पड़ा हूँ फैमिली से दूर अकेले, बट ठीक है यार, काम करना है तो करना ही पड़ेगा इतना तो। लेकिन सबसे पहले भाई मैं नहा लेता हूँ, दोपहर के बारह बज चुके हैं, और उसके बाद एक्चुअल में क्यू एन ए शुरू करेंगे जो आप लोगों ने वीडियोज़ भेजी है। कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा आंसर करने की, बट इतनी लंबी वीडियो नहीं बनाऊंगा क्योंकि आपको पता ही है मैंने स्टोरी डाली थी कि अराउंड सात सौ से ज़्यादा आपकी वीडियोज़ आई है, तो उसमें से दस बारह क्वेश्चन जो मेन मेन लगे मुझे, मैंने वो वो चूज़ कर लिया है। पहले मैं नहा के आता हूँ, बहुत गर्मी लग रही है। भाई साहब बाल कुछ ज़्यादा ही लंबे नहीं हो गए हैं।
ओ तेरी, ट्रिमिंग तो मैं कर लेता हूँ घर पे, मेरे पास ट्रिमर है, लेकिन बालों का क्या करे, खुद तो काटूंगा नहीं, ऊट पटांग कट जाएंगे फालतू फंड के। चलो यार बहुत टाइम वेस्ट कर दिया मैंने, अब फटाफट से क्वेश्चंस लेते हैं अपने। पहला क्वेश्चन।
Hello Anmol Bhai, I'm a big fan from Nepal. So my question is that among the countries that you have traveled, in which country you had the best experience?
तो मैं आज तक टोटल 8 कंट्रीज़ में ट्रैवल कर चुका हूँ, इंडिया को मिला के बता रहा हूँ। सबसे पहले ट्रिप मैंने मार्च 2019 में करी थी अपनी Malaysia की, उसके बाद मैं वहाँ से गया था इंडोनेशिया, फिर मैं आके गया था Egypt. जाना था मेरे को उस टाइम पे रशिया, लेकिन Pakistan एयर स्पेस बंद होने की वजह से मेरी टिकट्स कैंसिल हो गई थी, तो रशिया की कैंसिल करके मुझे Egypt जाना पड़ा। Egypt के बाद मैं आके गया Pakistan Kartarpur, उसके बाद मैं गया था Thailand और Singapore की ट्रिप में, और फिर इस साल के फेबररी में मैं गया था Dubai. तो टोटल ये 7 कंट्रीज़ हो गई, और इंडिया में तो मैं घूमता ही रहता हूँ इधर उधर कभी ना कभी, तो 8 कंट्रीज़ ले सकते हो आप टोटल। और मेरा बेस्ट एक्सपीरियंस अभी तक का रहा है भाई साहब Bali में, क्या गजब का एक्सपीरियंस था। मैंने 9-10 दिन बिताए वहाँ पर। Bali एक आइलैंड है या ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, जैसे गिली, गिली तरवंगन वगैरह। तो इंडोनेशिया बहुत बड़ा है वैसे तो, कंट्री का नाम इंडोनेशिया, लेकिन उसमें Bali में अपना गिली टी आ गया, इसके अलावा नूसा पेनिडा आ गया। तो ये आइलैंड मुझे बहुत पसंद आए, मेरे को बहुत मज़ा आया। सोलो ट्रैवल किया था मैंने, मस्त एकदम नेचर, पूरी हवा साफ एकदम। वहाँ पर मैं इंडोनेशिया में Jakarta में भी गया था, वो मुझे इतना खास पसंद नहीं आया था, वो वहाँ की कैपिटल है। बट Bali वाला जितना भी एरिया था आसपास का, उबुद, कूटा, ये सब इतनी मस्त जगह थी ना भाई सब, मतलब आपको जाना ही चाहिए, चाहे आप सोलो जाओ, अपने दोस्तों के साथ जाओ, या शादी के बाद हनीमून पे जाओ, बट होके ज़रूर आना Bali. पूरी वीडियोज़ आप देख सकते हो मेरे चैनल पे, ए टू जेड गाइड बना रखी है।
आपने जिस जिस कंट्री में अभी तक ट्रैवल किया है तो सबसे ज़्यादा स्कैम्स कौन सी कंट्री में आपको फेस करने पड़े?
यार देखो, हर कंट्री में अच्छे लोग भी होते हैं, कुछ कुछ बुरे लोग भी होते हैं। कितने परसेंटेज है बुरे लोगों की वो कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है। अभी तक मेरे जितने भी कंट्रीज़ का एक्सपीरियंस रहा है, सबसे ज़्यादा स्कैम मुझे फेस करने पड़े हैं Egypt में, और इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो ही बनाई थी, ऊपर कार्ड में लिंक दे दूंगा। बहुत स्कैम्स होते हैं वहाँ पर, वहाँ पर मतलब ना ऐसे आपके पीछे पड़ जाएंगे बुरी तरह से लूटने के लिए कि हाँ भैया किसी तरह से इनसे पैसे निकलवा ले बस। यार स्कैम्स का तो बहुत ही सीन है, बस पूछो मत। हालांकि Egypt की सीरीज़ मेरे चैनल के लिए सबसे बेस्ट रही है, क्योंकि मम्मीज़ की वीडियो चली तो चैनल को ग्रोथ मिली। बट मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं, अच्छा था Egypt का, काफ़ी अच्छा था, but as compare to other countries काफ़ी बुरा भी था। इन स्कैम्स के चक्कर में, लोगों से पीछा छुड़वाने के चक्कर में, उनको भगाने के चक्कर में कि भाई जाओ, नहीं लेना टांगा, नहीं करनी टैक्सी, भाई नहीं खरीदना ये।
आपके मन में यूट्यूब चैनल को स्टार्ट करने का प्लान कब और कैसे आया?
तो जून 2017 में मैं अपनी फ़र्स्ट सोलो ट्रिप पे गया था हिमाचल, यानी त्रिउंड, Mcleodganj वगैरह। तो वहाँ पर जो त्रिउंड की ट्रैकिंग होती है ना, उसको करने के लिए मेरे को थोड़ी सी गाइड चाहिए थी कि कैसे पहुँचा जाता है ऊपर, कैसे किया जाता है। तो मैंने यूट्यूब पर मतलब देखा कि किसी ने वीडियो बना रखी है नहीं। उस वक्त मुझे एक दो वीडियोज़ मिली जो मुझे काफ़ी पसंद आई कि हाँ भैया लोग गाइड्स भी बनाते हैं इस तरह की। तो जब मेरा मन हुआ कि हाँ यूट्यूब शुरू किया जाए, बट यार ट्रैवलिंग के लिए उस वक्त पैसे नहीं होते थे, कॉलेज चल रहा था, फर्स्ट ईयर था, जितने पैसे होते थे वो ट्रैवलिंग में ही मतलब कॉलेज आने जाने में लग जाते थे। तो उस टाइम पे मैंने फिर अपना anmol jaiswal चैनल स्टार्ट किया टेक्निकल वाला, कि ठीक है यार उससे थोड़े बहुत पैसे जब कमाने लग जाऊंगा जब ट्रैवलिंग शुरू करूंगा। तो इन शॉर्ट ये सारा कुछ स्टार्ट हुआ 2017।
जून में।
अनमोल भाई आपसे मुझे आपके हाथ के बारे में पूछना है।
तो यार मेरा ये जो हाथ है, जो लोग पूछते रहते हैं कि क्या हुआ है, तो बचपन में जब मैं 2-3 साल का था उस टाइम पे यहाँ पर गर्म पानी गिर गया था। था क्या, जो उस मतलब बचपन में स्टीम लेते हैं ना जुकाम के टाइम पे, वो जो गर्म पानी होता है उबलता हुआ, उसके पतीले पे मैंने लात मारी और वो पानी उछल के सीधा मेरे हाथ पे और थोड़ा सा यहाँ चेस्ट पे गिरा था। चेस्ट में इतना कुछ नहीं हुआ क्योंकि कपड़े ज़्यादा पहन रखे थे, लेकिन यहाँ पर काफ़ी हो गया। हाथ में कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मस्त काम करता है, हड्डी वड्डी सब सही है, बस थोड़ी सी ऊपर की स्क्रीन जो है वो जल गई थी, इतना कुछ वो नहीं है। अब तो खैर इतने साल हो गए तो मेरे को ध्यान भी नहीं रहता, जब कोई कमेंट करता तब याद रहता है, ओ हाथ तो जला हुआ था मेरा सच।
फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रिप में तुम्हें थोड़ा सा भी डर लगा था कि नहीं?
यार सच्ची बताऊं तो डर लगा था जब मैं यहाँ से इंडिया से Malaysia गया था, तो मुझे फर्स्ट डे डर लगा था, मतलब कि मैं जब फर्स्ट टाइम ट्रैवल कर रहा था ऐसे इंडिया से बाहर, मतलब लगेगा यार ऑब्वियसली फर्स्ट टाइम सबको लगता है। पर जैसे ही मैंने पहला कदम बाहर रखा ना कुआलालंपुर के एयरपोर्ट से, मेरा डर कुछ कुछ ख़त्म हो गया था। उसके बाद मैंने खुद ब खुद टैक्सी बुक करी अपने Hostel तक जाने तक की, और Hostel जाते जाते पूरा डर ख़त्म हो चुका था। डर हमेशा लगता है अभी भी ट्रिप में इस चीज़ का कि पासपोर्ट ना खो जाए, इतनी बड़ी बात तो होगी नहीं, मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपको वहीं बिठा लेंगे अगर पासपोर्ट खो जाए, बट यार वो पूरा प्रोसीजर होने में फिर सारी फॉर्मेलिटीज़ करने में बहुत झंझट है, तो डर लगता है कि बस पासपोर्ट ना खोए। तो पासपोर्ट को तो भैया मैं ऐसे बिल्कुल दिल से दिल से लगा के घूमता हूँ कि इधर उधर रखना ही नहीं है कहीं भी।
अनमोल भाई मुझे आपसे ये पूछना था कि आपने ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी यूज़ करी कि आपका अकाउंट इतना ज़्यादा ग्रो हो गया, आपका यूट्यूब चैनल इतना ग्रो हो गया?
यार ये तो करने का बहुत सिंपल सा तरीका है, एक्चुअली एक टोटका है जो मैंने भी अपनाया था और मेरे लिए काम करा। तो आपको क्या करना है, जब भी आप वीडियो अपलोड करो सुबह सूरज निकलने से जस्ट पहले करना है, 2-3 मिनट पहले। और इसके अलावा पूर्णिमा जिस जिस दिन होगी आपको उस दिन एक वीडियो ज़रूर अपलोड करनी है, जिससे कि आपका चैनल जो है वो एकदम से बूम मारेगा और पूरा ग्रो हो जाएगा, व्यूज़ ही व्यूज़, सब्सक्राइबर्स ही सब्सक्राइबर्स, लाइक्स ही लाइक्स, पैसा ही पैसा।
साले का खोपड़ी तोड़ खोपड़ी तोड़ साले का।
टोटका है दोस्तों, टोटका है दोस्तों, टोट टोट टोटका है दोस्तों।
यार मजाक से हटकर बताऊं तो यूट्यूब चैनल ग्रो करने के दो ही मेन मंत्र है। सबसे पहला मंत्र, एक तो आपको जो वीडियोस है उसका कंटेंट कुछ ऐसा देना जो कोई ना देता हो, कुछ हटके हो। मान लो आप किसी भी कैटेगरी में जा रहे हो, गेमिंग हो, ट्रैवलिंग हो, कुछ भी हो, बट आपको ध्यान रखना है जो दूसरे उसी कैटेगरी के लोग वीडियोज़ बना रहे हैं। मान लो मैं गेमिंग की वीडियोज़ बना रहा हूँ, तो जो मैं वीडियोज़ बना रहा हूँ आपको वो कॉपी नहीं करनी है, आपको कुछ हटके कंटेंट देना शुरू में, ताकि लोग आपको देखें भाई, वरना फ़ायदा क्या, मुझे ही देख लेंगे। अगर मैं जी टी ए फाइव मोड्स पे वीडियोज़ बनाए जा रहा हूँ सेम सेम, तो आप भी वही अगर बनाने लग गए तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो मेन चीज़ ये है कि आपको हटके बनाना है कंटेंट, और दूसरी बात ये है कि आपको कंसिस्टेंसी रखनी है। अगर ऐसा ना हो कि आज एक वीडियो डाल रहे हो, फिर एक साल बाद वीडियो डाल रहे हो, फिर एक महीने में, फिर एक महीने में 5 डाल रहे हो, ऐसा ना हो। फिक्स कर लो कि हाँ हफ्ते में 3 वीडियोज़ डालनी है, एक वीडियो डालनी है, 2 वीडियो डालनी है, लेकिन हर हफ्ते मैं उतनी ही डालता रहूँगा, चाहे वीडियो वायरल हो रही है, चाहे व्यूज़ आ रहे हैं, चाहे नहीं आ रहे हैं। जैसे ही व्यूज़ आने लगेंगे उसके बाद तो आप अपनी मर्ज़ी से शेड्यूल को सेट कर सकते हो कि हाँ मेरे को हफ्ते में जितनी भी डालनी है उस हिसाब से। तो ये दो मेन मंत्र है यूट्यूब पे थोड़ी बहुत सक्सेस लेने के लिए।
तो अनमोल भाई आपके पास कौन सी गाड़ी है?
तो यार मेरे पास कोई गाड़ी तो नहीं है, लेकिन ये होंडा की एविएटर है जो मेरे पेरेंट्स ने आज से पाँच साल पहले दिलवा के दी थी। और भाई इसी एविएटर में मैं इलेवन ट्वेल्थ में स्कूल जाया करता था, उसके बाद तीन साल गुड़गांव से दिल्ली कॉलेज जाया करता था। और अभी भी पाँच छः साल बाद देख लो भैया सही सलामत पड़ी है, बट हर चीज़ की एक लिमिट होती है, कुछ कुछ चीज़ें मैं इसमें नहीं कर सकता, जैसे राइड पे जाना।
हेलो अनमोल भाई, मेरा आपसे ये सवाल है कि Kartarpur के अलावा अगर आपको चांस मिल जाए Pakistan आने का तो आप कौन से शहर आना चाहेंगे?
भाई यार Pakistan का ना वीज़ा लगना बहुत मुश्किल है, लेकिन मुझे चांस मिला तो भाई मैं पक्का आना चाहता हूँ, लाहौर आना चाहता हूँ, मैं स्ट्रीट फूड ट्राई करना चाहता हूँ वहाँ का, कराची आना चाहता हूँ, और लियारी करके एक जगह है वहाँ का, मैंने Dubai में कुछ बिरयानी खाई थी तो काफ़ी फेमस है कराची की बिरयानी, मैं वो ट्राई करना चाहता हूँ। बट ठीक है यार वीज़ा लगता है तो अच्छी बात है, नहीं लगता है तो कोई बात नहीं भैया, Kartarpur तो हो ही आए हैं।
मेरा नाम नवनीत है। आप मेरा सवाल आपसे ये है कि आप यूट्यूब के साथ आपके साथ पढ़ाई कैसे मैनेज करते हो अपने कॉलेज की?
भाई यूट्यूब के साथ पढ़ाई कुछ इस तरह से मैनेज करते हैं कि मेरी पढ़ाई जो है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है। 2019 में मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है BSc computer science Delhi university south campus से। तो अब लगभग एक साल होने वाला है ग्रेजुएशन कंप्लीट करे, शायद से पोस्ट ग्रेजुएशन में मैं एडमिशन ले लूँ, बट ओपन से लूँगा, रेगुलर जाना पॉसिबल नहीं है, यूट्यूब भी संभालना, ट्रैवलिंग भी करना और साथ साथ रेगुलर कॉलेज जाना तो हो ही नहीं पाएगा। तो ओपन से शायद से ले लूँ, बाकी कुछ कंफर्म नहीं है अभी, जैसे भी होगा आपको ज़रूर बता दूँगा मैं।
हेलो अनमोल भाई, तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जब आप कोई वीडियो डालते हो और उस वीडियो पे जो रिस्पॉन्स आपको चाहिए होता है वो नहीं मिलता एंड हेट आती है, तो आप उस हेट्स को ओवरकम कैसे करते हो एंड अपना मोटिवेशन सीक्रेट बताओ हमें।
यार मेरे साथ बहुत बार होता है जब व्यूज़ नहीं आ रहे होते या वीडियोस चलती नहीं है, तो कभी-कभी लगता है ना कि हाँ यार पहले तो इतने व्यूज़ आ रहे थे, अब इतने कम क्यों आ रहे हैं। हालांकि इतना मैटर नहीं करता व्यूज़ यार, फिर भी थोड़ा बहुत ना आ जाता है दिमाग में यार, मतलब कि आप थोड़ा सोचने लग जाते हो कि क्यों हो रहा है, पहले व्यूज़ इतने आते थे अब क्या कम हो रहे हैं, मैं क्या गलती कर रहा हूँ। तो इससे थोड़ा सा डीमोटिवेशन आ जाता है। और सच बताऊँ तो इस टाइम पे मैं थोड़ा सा डीमोटिवेट हुआ पड़ा हूँ। एक तो Indian Backpacker चैनल पे कोई कंटेंट नहीं है डालने को, और दूसरा मैं aj gaming के लिए कोई कंटेंट सोच ही नहीं पा रहा हूँ, मतलब पता नहीं यार दिमाग चल ही नहीं रहा, आइडियाज़ ही नहीं आ रहे हैं नए नए। और यार बात यह है कि कोई बंदा जब मोटिवेट होता है ना तो वो आपको आइडियाज़ देता है कि आप ऐसे मोटिवेट रहो, मैं ऐसे मोटिवेट रहता हूँ, लेकिन जब वो एक्चुअल में वो खुद बंदा डीमोटिवेट होता है ना तो उसके खुद के आइडियाज़ उसके ऊपर काम नहीं करते हैं। तो यार होता है यार, आती है लाइफ में स्टेज कि हाँ आप डीमोटिवेट फील कर रहे होते हो, बट ठीक है टाइम है निकल जाएगा, अच्छा टाइम भी निकलता है बुरा टाइम भी निकलता है, तो निकल जाएगा, कोई बात नहीं, काम नहीं छोड़ना चाहिए बस। आज इतने दिनों बाद व्लॉग के बहाने ना छत पे आया हूँ, इतना सही फील हो रहा है, वरना रूम में ही बैठा रहता। तो भाई तीस इकतीस दिन हो चुके हैं शायद से लॉकडाउन को। पहले तबीयत ख़राब थी जैसे कि बताया, और फिर रूम में ही रेस्ट करते रहे, वीडियोस बनाते रहे, लेकिन अच्छा फील हो रहा है, रोज़ आना चाहिए ऊपर छत पर मुझे। और अब अंधेरा होने वाला है, कैमरा क्वालिटी भी घट जाएगी, तो नीचे रूम पे चल के कंटिन्यू करते हैं फिर।
They say some things are just meant to lose.
What's that one thing keeping me away from you now?
भाई साहब कल रात को मैं ऐसा सोया ना, मतलब मैंने सोचा कि शूट मैं थोड़ा रात को कर लूँगा, लेकिन साढ़े दस ग्यारह बजे ऐसी तगड़ी नींद आई ना कि अब जाके अगले दिन उठा हूँ ग्यारह बजे सुबह के। और बाहर मौसम देखा तो भाई साहब पूरी बारिश वारिश हो रखी है, ख़तरनाक तूफान वगैरह आया होगा। मेरी नींद बहुत गहरी है, मुझे पता नहीं चलता भाई कब तूफान आ रहा है क्या आ रहा है। आप में से जितने लोगों को बताना कौन ऐसा है कि हाँ भाई एक बार जो सो गया उसके बाद ऐसा हो गया जैसे कि भैया टपक ही गया हो बिल्कुल।
नमस्ते अनमोल भाई, मेरा नाम जीवत से और मुझे ना बहुत टाइम से आपका व्लॉगिंग सेटअप देखना था, क्या आप दिखाएंगे हमें?
भाई देखो मैं फ़िलहाल ये बैग यूज़ कर रहा हूँ, कैमरा बैग वैनगार्ड का, और इसके अंदर मेरे सारे गियर्स पड़े हुए हैं। कुछ कुछ गियर्स बाहर भी है, कुछ कुछ इसके अंदर भी है। जितने भी लेंसेज है, जितने भी कैमराज है, काफ़ी कैमराज है, मेरे को इन्वेस्ट करना पसंद है कैमराज में। और यही मैं अपनी लेटेस्ट ट्रिप जो कि कहते हैं Dubai की, उसमें लेकर गया था। तो अराउंड चार पाँच लाख रुपए का सामान होगा इसमें, Laptop कैमरा वैमरा मिला के। तो अगर इसके ऊपर आप प्रॉपर वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। अगर तीन सौ चार सौ कमेंट्स हुए कि हाँ देखना चाहते हो तो मैं next video what's in my camera backpack बना दूंगा, जिसमें आपको सब चीज़ें बताऊंगा। ये बैग कितने के अंदर कौन कौन से Gadgets है, कब कब लिए मैंने वो Gadgets, कौन सा Main Camera अभी मेरा जिससे मैं शूट कर रहा हूँ, कौन सा Lens है, ये Lens कल वाली क्वालिटी और आज की क्वालिटी आपको कुछ अलग लग रही होगी, तो सब बता दूंगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना मुझे। भाई मुझे तो रोज़ रोज़ नहाने की बिल्कुल आदत नहीं है, मैं तो मस्त एक दिन छोड़ के नहाता हूँ, और लॉकडाउन में तो कभी कभी दो दो दिन तक नहीं नहाता। क्या करे भाई, आदत लगी पड़ी है कॉलेज टाइम से ही, कौन नहाएगा रोज़ रोज़, कौन झंझट करेगा इतनी। और मैं सोच रहा हूँ आज मौसम तो बढ़िया हो रहा है, तो मैं चार साढ़े चार बजे शाम को छत पे जाके बाकी के Q&A निपटा दूंगा फटाफट से। तीन चार ही क्वेश्चन रह गए हैं और वही मेन मेन रह गए शायद से जो आप देखने आए हो। तो थोड़ी देर मैं वेट करूँगा, थोड़ा बहुत एडिटिंग कर लेता हूँ, aj gaming के लिए वीडियोस बनानी है, और फिर साढ़े तीन चार बजे छत पे चलेंगे। कल मज़ा आया था ऊपर जाने में, तो आज फिर से छत पे ही करेंगे ये।
हेलो अनमोल भाई, my name is Pratiksha. मेरा क्वेश्चन टू you कि आप ट्रैवलिंग क्यों करना चालू किए एंड आपका आप कहाँ से अर्न करते हो ट्रैवल करने के लिए?
तो यार ये क्वेश्चन मेरे से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि भैया आप अपना ट्रैवल का जो खर्चा होता है वो कहाँ से निकालते हो, क्योंकि लास्ट एक साल में लगभग मैं आठ कंट्रीज़ में ट्रैवल कर चुका हूँ। तो बहुत नॉर्मल सी बात है, लोगों के मन में आता होगा कि मैं करता क्या हूँ एक्चुअली। सबसे पहले दो चीज़ें क्लियर कर दूँ कि मेरी कोई और जॉब नहीं है, मैं एक प्रॉपर फुल टाइम यूट्यूबर हूँ। मेरे तीन चैनल है, मैं तीनों चैनल संभालता हूँ। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएंगे तीनों चैनल के। यूट्यूब के साथ साथ मैं कोई जॉब नहीं कर रहा। दूसरी चीज़, अभी तक मेरा कोई बिजनेस सेटअप नहीं हुआ है। जो मेरा बिजनेस है वो यूट्यूब ही है, जो ब्रांड डील्स आती है वो ही है। तो मेरा एक्स्ट्रा कोई बिजनेस नहीं है कि आपको लग रहा हो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता हूँ मैं कुछ चीज़, तो ऐसा नहीं है। तीसरी चीज़, मैं घर वालों से पैसे नहीं लेता ट्रिप के कोई भी, जितनी भी कंट्रीज़ की ट्रिप करी है वो मैंने अपने पैसों की करी है, एक एक ट्रिप शुरू से लेकर एंड तक। तो ऐसा कुछ नहीं है कि पापा को कोई बहुत बड़ा बिजनेस है और मैं घर से पैसे लेके घूम रहा हूँ। सारे पैसे जो थे वो मेरी अपनी अर्निंग से ही थे घूमने में। तो मेन सवाल आता है फिर मैं इतना घूम कैसे पाता हूँ। देखो साफ सी बात है, मेरे तीन चैनल है यूट्यूब पर, तीनों पर अराउंड चार लाख पाँच लाख छः लाख ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं।
तो इतनी इनकम मेरी बन जाती है कि मैं घूम पाऊँ। स्टार्टिंग में मैंने जब अपने दो चैनल स्टार्ट करे थे तो वो थे 2017 से 2019 तक, जब मैं ट्रैवलिंग शुरू नहीं करी थी। मैंने 2019 में ट्रैवलिंग शुरू करी है और ये चैनल भी 2019 में ही बना है मेरा। तो उससे पहले मेरे दो चैनल होते थे जिससे मैं थोड़ा बहुत अच्छा खासा अर्न कर लेता था। तो मैंने अपनी जो शुरू की दो तीन कंट्रीज़ की ट्रिप है ना, वो उसी चैनल के पैसों से करी है, मतलब जो मैंने उस चैनल की अर्निंग से जोड़े थे। अर्निंग्स क्या है, कितनी है, वो मैं आपको बताऊंगा, वो भी क्वेश्चन पक्का पूछ रखा होगा किसी ना किसी ने, इसी वीडियो में बताऊंगा आपको। तो पहली दो तीन ट्रिप मेरी ऐसे चली गई। उसके बाद से जब मेरा ये चैनल ग्रो हो गया ना, मेरी Pakistan वाली सीरीज़ के बाद से, तब से मुझे ब्रांड डील्स भी मिलने लग गई इस चैनल पे। तो अब ऐसा होता है कि मान लो किसी भी कंट्री में मैं जा रहा हूँ और वहाँ पे मेरे दस दिन में साठ हज़ार का खर्चा होना है, तो मेरे को दस दिन में वीडियोज़ के लिए इतनी ब्रांड्स मिल जाती है अभी तक, भगवान करे आगे भी मिलती रहे, कि मेरे वो साठ हज़ार रुपये उन ब्रांड डील्स में कवर हो जाते हैं। एक तरह से आप लगा लो कि अगर मैं कहीं घूमने जा रहा हूँ, वीडियोज़ बना रहा हूँ, ब्रांड डील्स कर रहा हूँ, तो मेरे को वो पूरी ट्रिप फ्री पड़ जाती है, क्योंकि मेरे को प्रमोशन के पैसे मिल रहे हैं। तो प्रमोशन इसलिए मैं करता हूँ जिस जिस वीडियो में ज़रूरी होता है, क्योंकि इसी से मैं अर्न कर रहा हूँ, मेरी और कोई जॉब या और कोई बिजनेस तो है नहीं, ऑब्वियस सी बात है। तो ये तो सोर्स ऑफ इनकम हो गया, मैंने आपको बता दिया।
हेलो अनमोल भाई, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आपकी फैमिली में टोटल कितने मेंबर्स हैं? And love you from Himachal.
यार मेरी फैमिली में टोटल चार लोग हैं, मैं, मेरे पापा, मेरी मम्मी और मेरी बहन। मेरी बहन मेरे से काफ़ी बड़ी है, तो कुछ साल पहले उनकी जो है वो शादी हो चुकी है। तो फ़िलहाल तो अभी घर में मैं, पापा और मम्मी रहते हैं। एक्चुअली रहते और भी लोग हैं, मेरे ताऊ ताई वगैरह, चाचा वगैरह, क्योंकि हमारा घर जो है वो पूरा जॉइंट फैमिली है, तो उसमें हम टोटल कुछ तेरह चौदह लोग रहते हैं एक ही घर में।
Hi Anmol, this is Raunak from Kanpur. आपने कभी ट्रैवलिंग एज अ प्रोफेशन सोचा, like working for National Geography और वाइस?
नहीं यार, अभी जो मैं कर रहा हूँ ना, मुझे उसमें ही काफ़ी खुशी मिल रही है और मैं अपने घर से ज़्यादा दिन तक बाहर रुक नहीं सकता। मैं मैक्सिमम दस बारह दिन बाहर रह सकता हूँ, लेकिन परमानेंट अगर बाहर रहने की बारी आए तो नहीं होगा भैया, इंडिया से बाहर तो खास करके, क्योंकि एक तो खाना नहीं मिलेगा इंडिया जैसा, फिर घर की याद आने लग जाती है। प्लस मैं बाकी दो यूट्यूब चैनल भी संभाल रहा हूँ, तो वो सब कुछ मैनेज करना पड़ता है एक साथ। तो ट्रैवलिंग और व्लॉगिंग चलेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा कि हाँ मैं फुल टाइम बस ट्रैवलिंग को ही दे रहा हूँ, और भी काम है भाई, और भी चीज़ें हैं, सब पे ध्यान देना है एक साथ।
हाय अनमोल भैया, बहुत बड़ा फ़ैन हूँ आपका। मेरा सवाल आपसे ये है कि आपका कोई ऐसा एक्सपीरियंस जो आप लाइफ टाइम के लिए याद रख सकते हो, वो आप मेरे को शेयर कर दो। Thank you.
तो बात है 2016 दिसंबर की, मैं गया हुआ था हिमाचल ट्रिप पे, Mcleodganj, बीर बिलिंग, त्रिउंड वगैरह। तो बीर बिलिंग में मैं गया था पैराग्लाइडिंग करने, उसकी वीडियो भी मैंने बनाई थी। तो पैराग्लाइडिंग करने के लिए जब जंप मारते हैं ना पहाड़ से, वहाँ पर मेरी इतनी बुरी हालत ख़राब हुई ना कि मैं मतलब पहले तो पूरा जोश में था कि हाँ हाँ मैं पैराग्लाइडिंग करूँगा, बट जब पहाड़ी पर ऊपर पहुँचे ना जहाँ से एक्चुअल में जंप मारनी होती है, भाई मेरी हालत ख़राब हो गई वहाँ पर। बट किसी तरह से फिर मैंने जंप मारी दी और वो पंद्रह बीस मिनट ना इतनी सही फीलिंग थी ना, लेकिन उस टाइम पे रियलाइज़ नहीं हुआ वो। जैसी मैं पैराग्लाइडिंग करके नीचे लैंड किया ना ज़मीन पर, वहाँ पर जो ग्राउंड सा था बहुत बड़ा, आप वो वीडियो देख लेना मैंने बनाई हुई है। उस टाइम पे ना एक अलग ही फीलिंग चल रही थी अंदर, मतलब कि कुछ अलग सा ही था। आपने शायद से वो देखी होगी ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा, तो उसमें जैसे ऋतिक रोशन स्कूबा डाइविंग के बाद जो उसके अंदर फीलिंग चल रही होती है ना, जो पूरा मूवमेंट बना होता है, मतलब सेम टाइप का मूवमेंट मेरा बना हुआ था उस बीस पच्चीस मिनट की पैराग्लाइडिंग के बाद।
अलग ही लेवल का एक्सपीरियंस था यार, वो एक्सपीरियंस मैं कभी नहीं भूल सकता अपनी लाइफ में।
नमस्कार अनमोल भाई, मैं मयंक सोलंकी गुजरात से आपको क्वेश्चन कर रहा हूँ कि आप फॉरेन टूर करते हो तो आप घर वालों से परमिशन कैसे मांग लेते हो? मतलब कि घर वाले आपको कुछ कहते वहते नहीं है क्या, ऐसे परमिशन दे देते हैं?
तो जब मैंने फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रिप के बारे में घर पे बताया ना, तो घर वाले डर रहे थे थोड़ा सा, बट उन्होंने साफ साफ मना नहीं किया मुझे कि मत जा या ऐसा कुछ। डर लग रहा था मुझे, साफ दिख रहा था। ऐसा करता हूँ मम्मी को फ़ोन करता हूँ, मम्मी से ही पूछते हैं।
ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਬਿਮਾਰੀ ਜਾਨੀ ਕੋਵਿਡ-19 ਨੂੰ ਜੇਕਰ ਫੈਲਣ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ।
कोरोना के रिंगटोन। हेलो, अरे मैं ना, अ, वो वीडियो बना रहा था क्वेश्चन आंसर वाली, तो उसमें लोग पूछ रहे थे जैसे कि तुम बाहर घूमने जाते हो तो तुम्हारे पेरेंट्स म-, मतलब मान कैसे जाते हैं, मना नहीं करते वो?
हाँ। हम्म, हाँ। ਤੇਰੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸੀ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ।
अच्छा, क्या विश्वास था?
ਤੂੰ ਵੀ ਵੀ ਤੂੰ ਉਹ ਹੈ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਹੈ ਵੀ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੈ ਵੀ ਵੈਸੇ वो नहीं है।
अच्छा, तो अब, अब नहीं है विश्वास?
क्या?
<laughs> नहीं, तुम कह रहे ना विश्वास था हमें, अब नहीं है, मतलब भेज दिया ना। अब मैं मतलब सोच रहा हूँ कि बाइक पे ऐसे ल-, लद्दाख वद्दाख घूमने जाऊँ, हैं
बाइक से डर लगता था मुझे तो ये उसमें जाता था फ्लाइट।
फ्लाइट में, तो क्यों ज़रूरी थोड़ी है, फ्लाइट भी तो क्रैश हो सकती है।
फिर भी इतना वो नहीं होता था, बाइक में तो डर लगता।
बाइक में भी वही कॉन्फिडेंस रखो ना कि कुछ नहीं होगा, मतलब वो भी सही सलामत हो जाएगा, कोई दिक्कत थोड़ी है।
हाँ तो उसमें भी है हमारे को भी तो।
हाँ
अच्छी चलाता है।
तो मतलब ले लूँ ना बाइक, हैं?
हाँ। <laughs> नहीं।
क्यों नहीं, क्यों अभी कह रहे हाँ, अब कह रहे नहीं? ठीक है, अब ले रहा हूँ।
पापा से पूछिए।
अब इंटरनेशनल ट्रैवल तो हो नहीं पाएगा बाहर, अब इंडिया में ही घूमूंगा मैं इस साल बाइक लेके अपनी।
चल।
<laughs> चलो ठीक है, वीडियो बना रहा था अभी। मम्मी ने कह दिया कि विश्वास था हमें इसलिए हमने भेज दिया कि कुछ नहीं होगा, तो अब मम्मी बाइक के लिए भी मान गई है। तो आपको हिंट दे रहा हूँ थोड़ा सा कि मैं प्लान कर रहा हूँ एक बाइक लेने का, और फिर बाइक में मैं इंडिया में घूमूंगा, जो लद्दाख वगैरह है, स्पीति वैली है, बहुत है, क्योंकि बाहर तो जा नहीं पाऊँगा आपको पता ही है, तो इंडिया ही एक्सप्लोर कर लेते हैं थोड़ा सा। और अब इस वीडियो का लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो बहुत से लोगों ने मेरे से पूछा है,
भाई मेरा सवाल यह है कि आपकी इनकम कितनी है मंथ की?
क्या आपका यूट्यूब का इनकम कितना होता है?
आप यूट्यूब से एक महीने का कितना कमा लेते हो?
कि भाई आपको इतना पैसा आता कहाँ से है?
तो भाई देखो, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा इस चीज़ में कि पूरे 10 मिनट की वीडियो यही बताता रहूँ इनकम के ऊपर। आपको बिल्कुल शॉर्ट एंड सिंपल बता देता हूँ। एक यूट्यूबर मेनली तीन चीज़ों से कमाता है, एक है यूट्यूब एडसेंस, दूसरा है स्पॉन्सरशिप, तीसरा है एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग का बहुत कम होता है, मतलब महीने के मैं तीन चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये मैक्सिमम कमा पाता हूँ एफिलिएट मार्केटिंग से। स्पॉन्सरशिप के जितने ही पैसे होते हैं वो लगभग मेरे सारे के सारे ट्रिप में चले जाते हैं कि मान लो कोई ब्रांड की स्पॉन्सरशिप मिली तो मैं ट्रिप पे निकल गया किसी दूसरी कंट्री में, तो वहाँ भी ऑब्वियसली खर्चा होता है, तो वो ब्रांड स्पॉन्सरशिप मेरी लगभग निकल जाती है। तीसरा जो मेरा रेवेन्यू बचता है यूट्यूब का रेवेन्यू, उसमें से मेरे मैं आपको खर्चे गिनवाता हूँ, ये रूम का रेंट देना, इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना और इंटरनेट का बिल भरना, इन सबको हटा हुटू के मेरे को महीने के कुछ अराउंड एडसेंस से अगर मैं आपको अंदाज़ा दे देता हूँ, चलो ऐप खोल के यहाँ पे देख लो आप। तो ये मैं एनालिटिक्स दिखा रहा हूँ आपको अपने aj gaming चैनल के। aj gaming में जो रेवेन्यू है, अप्रैल की बात नहीं करते हैं, फेब्रवरी की बात करते हैं, क्योंकि अभी लॉकडाउन में तो भाई जीरो के बराबर ही चल रहा है रेवेन्यू, तो नॉर्मली फेब्रवरी का देखते हैं। तो आप देख सकते हो फेब्रवरी में टोटल सेवन एट्टी फाइव डॉलर बने थे मेरे, और व्यूज़ दिखाता हूँ मेरे पूरे महीने में कितने आए थे। यहाँ देखो सिक्सटी वन लाख व्यूज़, यानी सिक्स मिलियन व्यूज़ पे अराउंड सात सौ डॉलर, तो सौ एक सौ दस डॉलर मिल रहे हैं मुझे एक मिलियन व्यूज़ पे, मतलब एक लाख व्यूज़ के सिर्फ दस डॉलर यानी सात सौ रुपये मिल रहे हैं अगर मैं एक लाख व्यूज़ लाता हूँ तो। तो बहुत कम है। ये सेम हाल मेरे anmol jaiswal वाले चैनल का है। और indian backpacker में थोड़ा बेटर है, उसमें वन मिलियन, जैसे इसमें वन मिलियन के सौ डॉलर मिलते हैं, उसमें वन मिलियन के दो सौ से ढाई सौ डॉलर मिलते हैं मुझे, तीन सौ भी मिल जाते हैं कभी कभी, डिपेंड करता है। बट बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो Mobile के अनबॉक्सिंग वगैरह करते हैं, जो money अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, उनके भाई वन मिलियन पे हज़ार हज़ार डॉलर्स बनते हैं और मेरे सौ डॉलर बन रहे हैं। तो बहुत कम रेवेन्यू मिलता है मुझे इस हिसाब से। बट मैं आपको अंदाज़ा दूँ, अगर मैं महीने की कोई भी वीडियो ना डालूँ ना, तो मेरी पुरानी वीडियो से इतने व्यूज़ आ रहे हैं कि मेरे तीनों चैनल के मिला के मतलब तीन सौ डॉलर तो बन ही जाएंगे हर चैनल के सौ सौ डॉलर। तो महीने के इक्कीस हज़ार तो भाई आने ही आने हैं। और मेरे ख्याल से बीस इक्कीस हज़ार महीने का मेरा खर्चा भी है जो पूरा निकल जाता है इसमें। बीस इक्कीस हज़ार आते नहीं हैं, थोड़े ज़्यादा ही आते हैं। बट वही मैं कैमरा गियर्स में सब में इन्वेस्ट कर देता हूँ। मैं बहुत जल्दी आपके लिए वीडियो लाऊंगा कि मैंने अपने यूट्यूब की अर्निंग से आज तक क्या क्या चीज़ें खरीदी है, चाहे वो छोटी छोटी नहीं, पाँच दस हज़ार से ऊपर की कौन कौन सी चीज़ें खरीदी है सिर्फ यूट्यूब की अर्निंग से। तो वो वीडियो भी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी। तो I hope आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अर्निंग से रिलेटेड एग्जैक्ट फिगर मैं बता नहीं सकता, यूट्यूब की गाइडलाइंस के खिलाफ है, बट स्टिल मैंने आपको दिखा दिया कि वन मिलियन व्यूज़ पे कौन से चैनल पे मेरे को कितने रुपए मिलते हैं। तो ये चीज़ ज़रूरी नहीं है कि मेरे हर महीने छः सौ डॉलर बनेंगे, किसी महीने व्यूज़ नहीं आएंगे तो सौ डॉलर बनेंगे, किसी महीने बहुत ही ज़्यादा वीडियोज़ चल जाएगी तो हज़ार डॉलर्स भी बन सकते हैं। तो वो डिपेंड करता है सारा का सारा वीडियोज़ वायरल होने पर। तो चलो भैया फिर इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। बाहर बार मैं ऊपर नीचे ही आया जा रहा हूँ क्योंकि बाहर तो जा नहीं सकते हैं, तो और कहाँ ही जाऊँ, छत पे आ गए, कभी रूम में चले गए। I know बहुत लोगों के मैं क्वेश्चन नहीं ले पाया, बट यार देखो जो ज़्यादा लोगों ने पूछे होते उन्हीं के मैंने आंसर करने की कोशिश करी है। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं ट्राई करूंगा कि आंसर कर दूं उनका। बाकी आप what's in my camera backpack की वीडियो देखना चाहते हो नेक्स्ट तो प्लीज़ बता देना कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ऑब्वियसली कंटेंट तो है नहीं और क्या ही करूंगा। चलो भैया फिर मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।
They say some things I just.